Before we begin, we publish new videos every week, so be sure to subscribe and ring the bell to get notified about our latest videos.
Guys आप सभी जानते हैं, कल मैंने आप सभी को बताया था, जो नहीं जानते उनको मैं बता दूं, आप स्पूफिंग अप कर सकते हैं किसी भी मोबाइल में, कोई फर्क नहीं पड़ता आपके पास कौन सा मोबाइल है, बस आपको वीडियो ये ध्यान से देखनी होगी। और कल जिन्होंने भी वो वीडियो देखी थी, जहां भी मैंने बताया था कि आप स्पूफ कर सकते हैं सभी मोबाइलों में, वो भी वर्क कर रहा था। लेकिन आप में से कुछ लोग कहीं ना कहीं एक मिस्टेक कर देते, कहीं ना कहीं एक प्रोसेस आप मिस कर देते थे, इस वजह से वो आपको प्रॉब्लम्स आ रही हैं अभी तक। और आप कह रहे थे कि ब्रो आप जो ऐप्स बता रहे हैं वो भी आपसे डाउनलोड नहीं हो रही हैं, तो वही सब कुछ सॉल्यूशन बताऊंगा इस वीडियो में। और साथ ही साथ फ्रेंड्स अगेन बोलना चाहूंगा, आप प्लीज ध्यान से देखना ये वीडियो। और गाइस अगेन रिपीट करना चाहूंगा, कोई भी मोबाइल मींस वीवो हो, रेडमी हो, रियलमी हो, ओप्पो हो, हुआई हो, कोई भी मोबाइल फ्रेंड्स, कोई सा भी वर्जन हो, सिक्स हो, सेवन हो, एट हो, नाइन हो, टेन हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप स्पूफ कर सकते हैं आपके गूगल अकाउंट से भी, आपके FB अकाउंट से भी, आपके पीटीसी अकाउंट से भी, उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता है। प्लीज ध्यान से देखना, और अगर ये वर्क कर जाता है तो प्लीज सभी के साथ इस वीडियो को भी शेयर करना, ताकि पूरे सभी लोग के पास ये वीडियो पहुंच सके, सभी स्पूफ भी कर सकें, और जितने भी पोकेमोन गो प्लेयर्स हैं इंडिया में वो भी स्पूफ कर सकें, और जो मेगा एवोल्यूशंस आ रहे हैं और जो भी अपडेट्स आ रहे हैं वो उनका भी इंजॉय ले सकें। तो पर्सनली मुझे भी अच्छा लगेगा, इसीलिए मैं मेहनत भी कर रहा हूं आप सभी के लिए। सो फ्रेंड्स अगर आपके सारे डाउट क्लियर करने हैं तो वीडियो एंड जरूर एंड तक देखना। सो फ्रेंड्स अगर आपकी कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वहां पर आप ही कोई ना कोई स्टेप मिस कर रहे होंगे, इसी वजह से आप में से बहुत से लोग क्वेश्चन भी कर रहे हैं, bro device not supported, OS related बहुत सी प्रॉब्लम्स आ रही हैं। इस वजह से मैं अगेन बोलना चाहूंगा, प्लीज वीडियो एंड तक देखना, क्योंकि मुझे भी पता होता है कि आप सब वीडियो कितनी देर तक देख रहे हैं। उससे मुझे आ, मैं कहूं तो उससे मुझे समझ में आ जाता है कि आप में से प्रॉब्लम क्यों आ रही है, क्योंकि आप वीडियो को प्रॉपर फॉलो नहीं कर रहे हैं। सो फ्रेंड्स प्लीज़ फॉलो करना एंड तक। और हाँ, और भी कुछ क्वेश्चन हो इस वीडियो के एंड में तो वो ज़रूर मुझसे पूछ लेना। आप नॉर्मली मेंशन भी कर सकते हैं इंस्टा पे, क्योंकि बहुत से ऐसे काम होते हैं जो आजकल मैं सभी कमेंट रीड नहीं कर पाता हूँ। सो फ्रेंड्स फर्स्टली तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जाना है पूरी वीडियो देखने के बाद। उसके बाद फ्रेंड्स वहां पर दो लिंक मैंने दे रखी हैं, तो फर्स्ट लिंक आपको कैसे डाउनलोड करना है वो ऐप, और सेकंड कैसे आपको डाउनलोड करनी है वो दोनों मैं अभी आपको शो कर देता हूं, तो आपकी प्रॉब्लम सब सॉल्व हो जाएगी। तो फर्स्टली जाना है आपको फर्स्ट लिंक पर, और वहां जैसे ही आप टैप करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको ओपन होगा। सो फ्रेंड्स नॉर्मली ऐसा इंटरफेस ओपन होगा, आपको नी, नीचे स्क्रॉल करते हुए आना है और फ्रेंड्स यहाँ पर आपको सबसे नीचे आते हुए I am not robot का ऑप्शन, तो वहाँ पर आपको कर देना है सिंपली टैप। आपको नीचे आना है नॉर्मली और कुछ नहीं करना है। अब यहाँ पे आपको जो भी फिलअप करने को बोलेगा या फिर जो भी सेलेक्ट करने को बोलेगा तो वो आपको सेलेक्ट कर लेना है और वेरीफाई कर लेना है नॉर्मली। उसके बाद अगेन बिल्कुल नीचे आ जाना है, बिल्कुल डाउन आना है और कंटिन्यू का ऑप्शन दिखेगा, उस पर टैप कर देना है। तो नेक्स्ट अब आपको जो पेज खुलेगा वो हटा देना है और फिर से नीचे करते हुए आपको स्क्रॉल करते हुए आना है और जो फर्स्ट पेज था वहीं पर आपको रहना है। अब यहाँ पर ये गेट लिंक ऑप्शन दिख रहा है, वहां पर टैप नहीं करना है। ऊपर दिख रहा होगा आपको प्लीज वेट का ऑप्शन, तो वहां पर आपको थोड़ा सा रुकना है, जितनी देर यहाँ पर टाइम चलता है तो उतना सा आपको रुकना है और उसके बाद आपको दिख गया होगा यहाँ पर गेट लिंक, तो वो टैप करके अगेन नया पेज जो खुलेगा वो हटाना है और उसी प्रीवियस पेज पर आपको अगेन आ जाना है। सो फ्रेंड्स यहाँ पर जो APK है जो मैं आपको प्रोवाइड करवाने वाला हूँ, यानी कि पोगो की सैमसंग गैलेक्सी वर्जन, तो उसी के थ्रू आप स्पूफ कर पाएंगे, तो वो आपको नीड होगी, तो वो आप डाउनलोड कर लेना यहाँ से। और अब बात आती है हमारी सेकंड लिंक की। सेकंड लिंक भी फ्रेंड्स सेम प्रोसेस है, वहां भी आपको पोगो की 1.2.0 वाली APK डाउनलोड करनी है, उसका भी लिंक आपको सेम ही फॉलो करना है जो अभी प्रोसेस मैंने आपको बताई। और जो भी नया टैब खुलता है उसको आपको हटाकर प्रीवियस टैब पर ही आना है, ये ध्यान रखना। अब बात आती है हमारी यहाँ पर कि मैं सैमसंग गैलेक्सी वाली ही क्यों आपसे डाउनलोड करवा रहा हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स इसके थ्रू आप दो पोगो अपने मोबाइल के अंदर डाउनलोड कर सकते हैं, तो ये एक बेनिफिट वाली बात होती है, इस वजह से ही मैंने ये आपसे करवाया है, तो उस चीज़ का भी आपके डाउट मेनली क्लियर हो गया होगा। अब फ्रेंड्स बात आती है हमारी कि आगे की क्या प्रोसेस होगी। सो फ्रेंड्स अब आपको जाना है यहाँ पर, और आप में से क्वेश्चन भी करते थे कि ब्रो पीजी शार्प में अब गूगल के थ्रू या फिर है ना FB के थ्रू स्पूफ हो सकता है, लेकिन उसमें क्या प्रोसेस होती है जो आप मिस कर देते हैं। तो कल मैंने वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने आपको गूगल के थ्रू बताया था, FB में भी आप स्पूफ कर सकते हैं, वो भी मैं बहुत जल्द बता देता हूं आपको, और उसके बाद एक एक स्टेप करेंगे हम गूगल के लिए। सो फ्रेंड्स अब आपको ऑन करना है आपका पीजी शार्प का जो आपने वर्जन अभी डाउनलोड किया था सेकंड लिंक से 1.2.0, वो आपको उस पर टैप करना है। और फ्रेंड्स उसके बाद आपको यहाँ पर दो ऑप्शन शो हो जाएंगे सेटिंग्स का ऑप्शन, तो वहां पर आपको टैप करके आपको की वहां पर आपकी दे देनी है, पीजी शार्प की की पेस्ट कर देनी है। और ध्यान रखना फ्रेंड्स पहले आपको ये प्रोसेस करनी होगी, नहीं तो आपके ओएस की प्रॉब्लम आ सकती है, डिवाइस not support की प्रॉब्लम आएगी ही आएगी अगर आपने पहले की एक्टिवेट नहीं की। की एक्टिवेट करने के बाद आपको जस्ट कर देना अब यहां से डन फ्रेंड्स। और उसके बाद फ्रेंड्स अब आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ का ऑप्शन शो हो रहा होगा, तो डेट ऑफ बर्थ फ्रेंड्स यहाँ पर आप मंथ कोई भी डाल सकते हैं, डे कोई भी डाल सकते हैं, लेकिन ईयर, ईयर आप जब डालने जाएंगे तो आपको 1999 से बिलो ही रखना है, यानी कि 1999 से नीचे रखना। अब उसके अलावा कोई भी रख सकते हैं, 96 भी रख सकते हैं। अब फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको सभी ऑप्शन शो हो गए होंगे फेसबुक, गूगल, तो आपको फेसबुक पर टैप करना है। अगर आपकी ओनली फेसबुक से ही आप प्ले करते थे पोकेमोन गो, जब भी पोकेमोन गो आपने स्टार्ट किया था, तो फेसबुक पर आपको टैप करके यहाँ पर आपको जो भी आपकी आईडी थी, पासवर्ड थे, वो आपको यहाँ पर डालने हैं और अब आपको कर देना है कंटिन्यू। कंटिन्यू फ्रेंड्स जैसे ही आप करेंगे यहाँ पर नॉर्मल आपको पता है कि साइन इन करना होगा आपको FB से, और आप देख सकते हैं मैं एबल हूं यहाँ पर पोकेमोन गो प्ले करने के लिए। मेरी जो फेसबुक की आईडी, और मैं कहूं आपको कि जस्ट मैंने अभी क्रिएट की है फेसबुक की, आपकी पहले से है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप स्पूफ कर सकते हैं। मैं नॉर्मली आपको ये भी शो कर देता हूँ कि यहाँ पर प्रॉपरली सब कुछ वर्क कर भी रहा है। आप देख सकते हैं सभी पोकेमोन, सभी क्या कहूँगा जो रिसेंट मेरी आईडी होते हैं, जो रिसेंट तीनों ही पोकेमोन्स आते हैं, चार्मेंडर, बल्बासौर, स्क्वर्टल, वो सभी स्पॉन हो चुके हैं, तो वो आप नॉर्मली ईजिली देख सकते हैं। अब बात आती है फ्रेंड्स हमारी यहाँ पर कि आप गूगल अकाउंट है अगर आपका, तो अब आप कैसे स्पूफ करेंगे। गूगल अकाउंट है तो पीजी शॉप में आप कैसे स्पूफ करेंगे, ये एक मेनली क्वेश्चन होता है। सो फ्रेंड्स उसके लिए आपको जस्ट मैंने यहाँ पर दो एपीके आपसे डाउनलोड करवाई थी, इंस्टॉल करवाई थी। तो फर्स्ट एपीके जो सैमसंग गैलेक्सी वर्जन है उस पर आपको जाना है और वहां पर जाकर आपको टैप कर देना है। सो फ्रेंड्स फर्स्टली चलते हैं उस ऐप पर, और फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सब कुछ नॉर्मल प्रोसेस रहेगी, लेकिन एक एक स्टेप आपको ध्यान से देखनी होगी तो आप इजीली स्पूफ कर सकते हैं। मैं कहूँ तो वीमोस से भी बहुत ईजी है। अगेन कहूँगा यहाँ पर जो डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पर आप कोई भी डालें कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन पीजी शॉप में जब भी डालेंगे आप तो 1999 से नीचे ही रखना है। तो अब आपको करना है टैप गूगल पर, और नॉर्मली आपको साइन इन हो जाना है आपके पोकेमोन गो में, जो भी आपकी गूगल की आईडी है जिससे भी आप प्ले करते हैं उससे नॉर्मली साइन इन हो जाना है और पोकेमोन गो आपको जस्ट ऑन कर देना है और कुछ नहीं करना है यहाँ पर। तो आपको जाना है अब सेटिंग्स में। तो जैसे ही आप सेटिंग्स में जाएंगे और सेटिंग्स में जाने के बाद आप नीचे स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो आपको ऑप्शन शो हो जाएगा यहाँ पर फेसबुक लिंक का। आप देख सकते हैं यहाँ पर गूगल लिंक और फेसबुक लिंक का ऑप्शन शो हो जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर पहले से लिंक है। नॉर्मली आपको यहाँ पर लिंक कर देना है फेसबुक को। आप क्रिएट भी कर सकते हैं न्यू फेसबुक अकाउंट, नहीं तो आपका प्रीवियस हो या किसी और का भी हो तो वो आप जस्ट यहाँ पर लॉग इन कर देना आप, और जस्ट आपको कर देना है यहाँ पर लिंक। तो बस ये प्रोसेस करके आपको कर देना है साइन आउट। अब आ जाना है आपको बैक। फ्रेंड्स अब आपको क्या करना है, अगेन पीजी शॉप का जो 1.2.0 वर्जन था वहां पर करना है टैप। और अगेन कहूंगा अगर आपको ओएस और डिवाइस सपोर्ट की प्रॉब्लम नहीं चाहिए तो आप यहां पर कर देना अगेन की को एक्टिवेट। यस फ्रेंड्स, की को अगेन एक्टिवेट करना होगा आपको, और पहले ही करना है किसी और प्रोसेस से, ये बात भी ध्यान रखना फ्रेंड्स। और अगेन बोलना चाहूंगा यहां पर एक और बात कि अगर आप चाहते हैं कि फेसबुक से करना तो मैंने आपको बता दिया है, आपको जस्ट पीजी शॉप करना है, फेसबुक से आप नॉर्मली लॉगिन हो सकते हैं, आप प्ले कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको गूगल के थ्रू करना है तो आपको पहले फेसबुक से लिंक करना होगा, फिर आगे की ये प्रोसेस फॉलो करनी होगी। और हाँ, ईयर आपको पता है कि 1999 से नीचे ही रखना है अगर आप पीजी शॉप में आ जाते हैं। तो अब आपको करना है यहाँ पर अगेन सबमिट, रिटर्निंग प्लेयर पे आपको करना होगा टैप।
रिटर्निंग प्लेयर पे। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको करना है गूगल पर टैप नहीं, आपको करना है फेसबुक पर टैप। यस फ्रेंड्स, फेसबुक पर आपको टैप करना है और यहाँ पर ध्यान रखना फ्रेंड्स, गूगल और आपको और कहीं नहीं जाना होगा। फेसबुक पर जाकर अगेन कहूँगा, जिस आईडी से आपने गूगल आईडी को लिंक किया था फेसबुक को, वही आपको यहाँ पर डालना है। अगेन आपको यहाँ पर साइन इन होना है और जस्ट जैसे ही आप सब कुछ प्रोसेस कर देते हैं तो आपको कर देना होगा अगेन कंटिन्यू। और कंटिन्यू के बाद अब आप सोच रहे होंगे कि वर्क करता है या नहीं। यस फ्रेंड्स, आप सोच रहे होंगे कि ये मेथड वर्क करेगा या नहीं। और एक और बात बता दूं कि अगर ये मेथड वर्क कर जाता है आपके भी, तो प्लीज़ ज़रूर शेयर करना इस वीडियो को, एक लाइक एक शेयर जरूर बनता है इस वीडियो पर। सो जस्ट आपको और कुछ नहीं करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑलमोस्ट हमने सब कुछ डन कर दिया है। पोकेमॉन गो परफेक्टली वर्क करने लगा है। मैं लोकेशन भी चेंज कर देता हूँ, आप सब कुछ यहाँ पर देख लेना इजीली। कुछ भी आपको मिस्टेक लगे तो आप मुझे बोल सकते हैं नॉर्मली। अब आपको एक और बात यहाँ पर मैं क्लियर कर देता हूँ कि आप बोल रहे थे कि ब्रो अगर हमारे पीटीसी अकाउंट है तो तब क्या होगा। तो मैं आपको बता दूं, अगर आपके पीटीसी अकाउंट है तब आप पीजी शॉप में नॉर्मल स्पूफ कर भी सकते हैं, उसमें कोई बड़ी वाली बात नहीं है। जैसे पहले करते थे, आपको बस एक की चाहिए होती थी, उसे एक्टिवेट करना है और आपका पीटीसी अकाउंट यहाँ पर जस्ट जो भी पासवर्ड है, नाम है, वो डालना है, आप पीटीसी अकाउंट के थ्रू भी स्पूफ कर लेंगे। यानी कि फ्रेंड्स, अगर आपके FB है, गूगल है, FB है तो उसकी भी प्रोसेस मैंने आपको सिंपली बता दी है, आप वो फॉलो कर लेना। जस्ट अगर आपके गूगल है तो एक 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 स्टेप आपको मैंने बताई है, वो फॉलो कर लेना। पीटीसी है तो आपको और कुछ करने की जरूरत है ही नहीं, आप नॉर्मली उसमें प्ले कर सकते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। कुछ भी क्वेश्चन हो आप इंस्टा के थ्रू मेंशन करके पूछ सकते हैं। फॉलो नहीं किया हो इंस्टा पे वो तो तीनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं, और साथ ही साथ न्यू चैनल चेक नहीं किया हो तो वो भी चेक कर सकते हैं। आई होप आपको सब कुछ प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और साथ ही साथ पीजी शॉप की अनलिमिटेड की पर भी ट्राई करूंगा, आपके लिए वीडियो बना दूं ताकि आप इजीली पीजी शॉप की की भी अनलिमिटेड गेट कर सकें और आपको स्पूफिंग में कोई भी प्रॉब्लम ना आए। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो मिलता हूं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए।